नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में मैं फिर से स्वागत करता हूं। आज बात करने वाले हैं badhiya karan के ऊपर। क्योंकि जब हमें मेमना अच्छा तैयार करना होता है, अच्छी ग्रोथ देनी होती है, अच्छा वेट गेनिंग करना होता है, तो हम बकरों की badhiya karan करते हैं। और badhiya karan किन किन विधियों से किया जाता है, कौन सी विधि सबसे अच्छी होती है, किसमें रिस्क कम होता है, किसमें मोर्टेलिटी होती है, आ, कैसे करना चाहिए, ये सारी चीज़ें जो आज के वीडियो में जानकारी आप लोगों को मिलने वाली है। तो वीडियो में पूरा अंत तक बने रहिए, बिल्कुल प्रैक्टिकल जानकारी है, बिल्कुल एक्चुअल क्या-क्या समस्याएं आती हैं badhiya karan करने में, आ, कौन सी विधि से हमें करना चाहिए, ये सारी जानकारी आज के वीडियो में आप लोगों को मिलने वाली है। तो देखिए, इंडिया में badhiya karan मुख्यतः तीन तरीके से किया जाता है। सबसे पहला जो पुराना विधि है, ज़्यादातर लोग उससे परिचित भी होंगे, ब्लेड द्वारा, चीरा विधि द्वारा चीरा लगा दिया जाता है, ब्लेड से टेस्टिस निकाल दिए जाते हैं। टेस्टिस निकालने के बाद परफेक्ट badhiya karan हो जाता है। अब दूसरे नंबर पे आ जाते हैं, तो दूसरा badhiya karan होता है कैस्ट्रेटर के थ्रू। पंचिंग मशीन आप देखे होंगे, पंच करके दबा देते हैं, नसें दबा दी जाती हैं, धीरे धीरे टेस्टिस सूख जाते हैं और badhiya karan हो जाता है। तीसरा आता है इलेस्ट्रेटर के थ्रू, जिसमें बैंड देखे होंगे, बैंड टेस्टिस में बैंड पहना देते हैं और धीरे धीरे बैंड उनको खून की सप्लाई जो है बंद कर देता है और बधिया धीरे धीरे हो जाते हैं। ये तीन विधियां सबसे ज़्यादा प्रचलित हैं और इनमें से यदि गांव देहात क्षेत्र की हम बात करें तो दो विधियां ही सबसे ज़्यादा प्रचलित हैं, कैस्ट्रेटर थ्रू वाली और ये यही चीरा विधि वाली। अब इनमें से सबसे बेस्ट तरीका कौन सा है जिसमें badhiya karan बिल्कुल परफेक्ट ढंग से होता है? तो देखिए, सबसे परफेक्ट जो badhiya karan होता है वो होता है चीरा विधि द्वारा, जो पुराने ज़माने से चलता आ रहा है, चीरा विधि से जो badhiya karan करते आ रहे हैं, वो सबसे परफेक्ट तरीका है। लेकिन उसमें कई सावधानियां रखने की ज़रूरत है, चूँकि देखिए समस्याएं इसमें क्या-क्या आती हैं। सबसे बड़ी समस्या आती है कि यदि किसी परफेक्ट आदमी से आपने चीरा विधि का आ, नहीं करवाया badhiya karan, तो नस खींचते समय, चूँकि आपने देखा होगा टेस्टिस जिस नस से जुड़ा रहता है पूरा अंदर तक की नस खींची जाती है और दोनों तरफ के दो टेस्टिस होते हैं तो दोनों नसें खींची जाती हैं। अब खींचने में यदि परफेक्ट आदमी नहीं है तो गलती कर देता है, तो यहाँ पर मेमने की मोर्टेलिटी हो जाती है। एक चीज़ और सबसे दर्दनाक यही badhiya karan होता है।
तो इसमें सावधानी क्या क्या रखनी है, देखिए यदि चीरा विधि से आपके पास कैस्ट्रेटर इलेस्ट्रेटर वाली सुविधा उपलब्ध नहीं है तो आपको किसी परफेक्ट आदमी से ही करवाना है जो हमेशा करता हो। एक चीज़ और ध्यान रखनी है, मेमने की उम्र बहुत अधिक ना हो, डेढ़ से दो महीना हो, जो उसके टेस्टिस हैं हाथ में पकड़ में आने लगे, गोली जो है उसकी हाथ में पकड़ में आने लगे ताकि खींचते हुए अच्छे से बन जाए, तब करवाना है। ज़्यादा बड़ा मेमना कराएंगे तो रिस्क ज़्यादा रहता है, दर्द भी ज़्यादा होता है। तो हो सके तो डेढ़ दो महीने वाला यदि चीरा विधि से करवा रहे हैं। दूसरी बात आ जाते हैं कैस्ट्रेटर के थ्रू। तो कैस्ट्रेटर के थ्रू कराते हैं तो मेमना ज़्यादा छोटा ना हो, उसकी नसें जो हैं प्रॉपर बन गई हों, नस पकड़ में आने लगी हो, टेस्टिस पकड़ना, टेस्टिस के आगे जो नस आती है वो पकड़ में आने लगी हो, लगभग चार पाँच महीने का मेमना हो, उसकी नस दबवानी है। क्योंकि नस प्रॉपर दबेगी तभी badhiya karan सही से होता है, नहीं तो इसमें प्रॉपर ढंग का badhiya karan नहीं होता है। मेमना कुछ ना कुछ अग्रेसिव बना रहता है। यदि गलती से करने वाला यदि कैस्ट्रेटर के थ्रू जिसने किया है वो परफेक्ट बंदा नहीं है, तो इस हिसाब से पंच तो वो तीन तीन लगा देगा, एक बार नस तोड़ेगा, दो बार नस तोड़ेगा, तीन तीन बार पंच कर देते हैं, इसके बावजूद भी सही से नहीं कर पाते हैं यदि वो परफेक्ट बंदा नहीं है तो। तो इसमें ध्यान ये रखना है कि दोनों नसें अच्छे से दब जानी चाहिए। दबने के बाद ब्लड सप्लाई जैसे कम हो जाएगी, आपका जो आ, मेमना है उसका टेस्टिस देखना, टेस्टिस आपको छोटे नजर आने लगेंगे, सूखने लगेंगे और धीरे धीरे गायब हो जाते हैं। लेकिन यदि एक टेस्टिस बड़ा एक छोटा नजर आ रहा है, आप कुछ दिन बाद देखेंगे badhiya karan कराने के बाद तो ये टेस्टिस छोटा और बड़ा नजर आ रहा है, तो समझ जाइए परफेक्ट badhiya karan नहीं हुआ है। आपका मेमना काम करता रहेगा तो उसको आपको दोबारा फिर से करवाना पड़ेगा, क्योंकि परफेक्ट ढंग से कैस्ट्रेटर के थ्रू badhiya karan नहीं हुआ है। तो इसमें समस्या यही रहती है, कई बार आ, मेमने को दोबारा badhiya karan कराना पड़ता है, सही से नस दबती नहीं है। नंबर तीसरा आ जाते हैं इलेस्ट्रेटर के थ्रू जो होता है, इलास्टिक जो बैंड के थ्रू होता है, उसमें क्या करते हैं कि टेस्टिस को उसमें पहना देते हैं और बैंड चढ़ा देते हैं, और मशीन आती है, बैंड चढ़ा दिया जाता है और धीरे धीरे जैसे ब्लड की सप्लाई कम होती है धीरे धीरे टेस्टिस सूख जाते हैं। कहाँ तक ये सफल है इसके बारे में ज़्यादा जानकारी मुझे नहीं है, चूंकि मैं इसलिए कह रहा हूँ कभी यूज नहीं किया है। बाकी ये दो जो विधियाँ हैं ये दोनों यूज की हुई हैं, कैस्ट्रेटर थ्रू वाली और ये चीरा विधि वाली। चीरा विधि में आपको बीटाडीन ये सारी चीज़ें, साफ सफाई, ये सारी चीज़ें ध्यान रखनी है। गांव देहात में तो ज़्यादातर क्या करते हैं कि राख, चूल्हे की जो राख होती है, चीरा लगाया, इसके बाद वही राख लगा देते हैं। लेकिन आपको इन विधियों पे नहीं जाना है। आपको क्या करना है कि बीटाडीन, आयोडीन, ये सारी चीज़ें रख के रखनी है, एक दर्द की गोली रखनी है, हो सके तो मेलोनेक्स प्लस की गोली रख लेना है, वो दे देना है ताकि बुखार वगैरह ना आए। इन चीज़ों का यदि आप ध्यान रखेंगे तो परफेक्ट तरीके से badhiya karan हो जाएगा। और आशा करता हूँ जो अभी तक आप लोग जो कंफ्यूज थे कि बच्चे के कितने दिन में badhiya karan कराएं, कराने लायक हुआ है कि नहीं, तो सारी चीज़ें देखो डिटेल में मैंने आपको बता दी है, अच्छी तरह से समझ गए होंगे। एक वीडियो मैं इसमें लगा भी देता हूँ कि जो मैंने कैस्ट्रेटर के थ्रू जो badhiya karan कराया हुआ है उसमें क्या क्या समस्याएं हैं। आप देखना, एक टेस्टिस तो सूख गया है, लेकिन एक टेस्टिस में अभी भी ब्लड की सप्लाई जारी है और मेमना परफेक्टली जो है बधिया नहीं हुआ है। लेकिन वहीं जो चीरा विधि से कराए गए हैं वो परफेक्ट हो जाते हैं, लेकिन मोर्टेलिटी देखी जाती है। तो अब आपको समझना है कि करवाना कौन सा है। तो मेरी जो राय है, यदि आप थोड़ा कम केयर कर पाते हैं, मेमनों की देखरेख सही से नहीं कर पाते हैं, या आपके एरिया में परफेक्ट तरीके से चीरा विधि का कोई व्यक्ति नहीं कर पाता है badhiya karan, तो आप कैस्ट्रेटर के थ्रू ही करवाएं। हो स, हो सके भले ही एक बार में ना कर पाएँ तो दूसरी बार में पंच कर देंगे तो हो ही जाता है। तो ये रही badhiya karan की सारी चीज़ें। और लास्ट में बस यही कहना चाहता हूँ कि वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा यदि पसंद आया, जानकारी मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कर, कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a good day, thank you.